नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे कार्यालय कलेक्टर सामाजिक न्याय एवं निःशक्त जन कल्याण जिला धार में जो कलेक्टर कार्यालय में भर्ती निकाली गई है इसके बारे में। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो में पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे करते हैं। तो दोस्तों, आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा, इसका विज्ञापन हमने ओपन कर लिया है। कार्यालय कलेक्टर में जो विज्ञापन नौ दो दो हज़ार बाईस को रिलीज कर दिया गया है। इस विज्ञापन में भर्ती की जानी है। यहाँ पे निःशक्त जनों के उत्थान के लिए जिला विकलांग पुनर्वास केंद्र के संचालन हेतु मानदेय के आधार पर विभिन्न पदों पर नियुक्ति के लिए आवेदन पत्र जारी कर दिए गए हैं। इसका जो दिनांक है उन्नीस सात दो हज़ार दस एवं परिपात्र क्रमांक चौदह सौ भोपाल दिनांक ग्यारह सात दो हज़ार सत्रह के अनुसार जिला विकलांग पुनर्वास केंद्र के संचालन हेतु कार्यपालन पत्र निःशक्तजन दो हज़ार उन्नीस में यह पच्चीस सात दो हज़ार उन्नीस से विज्ञापित जारी कर आवेदन आमंत्रित कर दिया गया है। तो दोस्तों, इसमें जो पद का नाम है, जो क्लिनिक साइकोलॉजिस्ट एंड साइकोलॉजिस्ट की जो पद है, इसमें शैक्षणिक योग्यता की बात करते हैं। शैक्षणिक योग्यता M Phil M A physiology से दो ईयर एक्सपीरियंस के साथ यहाँ पे आपको देना होगा। जिन कैंडिडेट्स ने यह क्वालिफिकेशन कर रखी है तो यह फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। इसमें जो वेतमान होगा बीस हज़ार रुपये प्रति माह होगा। तो दोस्तों, सेकंड जो पोस्ट यहाँ पे दी हुई है सीनियर प्रेस्थेटिस्ट अथॉरिटिस्ट की, एंड इसमें जो क्वालिफिकेशन है, क्वालिफिकेशन की बात करते हैं, degree in prosthetic and orthotic preferably from national institute with पाँच ईयर एक्सपीरियंस, यहाँ पे डिप्लोमा आपको देना होगा। तो दोस्तों, इसमें जो पर मंथ ग्रेड प्रति माह जो सैलरी होगी, इसमें भी बीस हज़ार रुपये प्रति माह सैलरी दी गई है। तीसरी जो पोस्ट है प्रेस्थेटिस्ट अथॉरिटिस्ट टेक्नीशियन की, आईटीआई यहाँ पे मांगा हुआ है। आईटीआई ट्रेडिंग विथ दो से तीन साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे रखा गया है। इसमें जो सैलरी है सोलह हज़ार प्रति माह दी गई है।
चौथी जो पोस्ट है दोस्तों सीनियर स्पीच थेरेपिस्ट की है, ऑडियोलॉजिस्ट की है एंड इसमें जो ग्रेजुएशन मांगा है पोस्ट ग्रेजुएट रखा गया है, बीएससी स्पीच एंड हेयरिंग अगर आपने कर रखा है तो इस फॉर्म को आप ज़रूर से अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो सैलरी दी दी जाएगी बीस हज़ार रुपये प्रति माह दी जाएगी। पांचवी जो पोस्ट है ईयर मोल्ड टेक्नीशियन की एंड इसमें जो क्वालिफिकेशन रखी गई है diploma in speech and hearing with acknowledgement of hearing aids repair car mounting making का यहाँ पे एक्सपीरियंस रखा गया है एंड इसकी क्वालिफिकेशन रखी गई है। तो दोस्तों इसमें जो प्रति माह सैलरी होगी सोलह हज़ार प्रति माह होगी। मोबिलिस्ट इंस्ट्रक्टर इंस्ट्रक्टर की भर्ती यहाँ पे रखी गई है, जो matriculation certificate diploma in mobility का यहाँ पे आपके पास होना अनिवार्य है। यहाँ पे दसवीं बारहवीं वाले अप्लाई कर सकते हैं। इसकी जो सैलरी होगी सोलह हज़ार रुपये प्रति माह होगी। एंड मल्टीपर्पज़ रिहेबिलिटेशन यहाँ पे पोस्ट दिया है, इसमें भी दसवीं बारहवीं व diploma C B R M R W course one year diploma course यहाँ पे रखा गया है क्वालिफिकेशन में। तो दोस्तों इसकी जो सैलरी होगी सोलह हज़ार रुपये प्रति माह होगी। इसमें जो आठवीं पोस्ट है विशेष शिक्षक मेटर रिटर्डेशन ऑजिस्टम सेलेब्रम सॉरी से, सेरेब्रल पॉलिसी, इसमें जो पोस्ट रखी गई है इसका जो ग्रेजुएशन मांगा गया है यहाँ पे ग्रेजुएट जो होंगे final and BEd special education in MR with two year experience diploma होना अनिवार्य है। स्पेशल एजुकेशन एमआर विथ तीन ईयर एक्सपीरियंस रखा गया है। इसकी जो सैलरी है चौदह हज़ार रुपये प्रति माह है। उक्त पदों के लिए शर्त एवं नियमानुसार होगी। उपरोक्त सभी पद एकांकिक होने से आरक्षण प्रावधान से मुक्त होंगे। उक्त सभी पद पूर्णतः संविदा आधार के हैं। शासन पक्ष के विरुद्ध न्यायालय में कोई कारण प्रस्तुत करने पर स्थिति शून्य मानी जाएगी। तो दोस्तों इस फॉर्म को जो आयु सीमा रखी गई है इस फॉर्म में उम्मीदवार की आयु 18 से कम नहीं होना चाहिए एंड 35 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए।
यहाँ पे उक्त पदों के लिए जिन विभागीय द्वारा शासन के द्वारा अधिकृत पंजीकृत संस्था पाठ्यक्रम किए गए हैं उन्हें चयनित पहले प्राथमिकता दी जाएगी। अगर आपके पास इन सब चीज़ों का क्वालिफिकेशन है तो आप इस फॉर्म को डालें, अन्यथा इस फॉर्म को छोड़ दें, क्योंकि इस फॉर्म में पहले ही आपको बता दिया गया है कि आपके पास अगर पूरा ग्रेजुएशन कंप्लीट है तो ही आप इस फॉर्म को डाल सकते हैं। अगर आप डाल देते हैं तो उनको मान्यता दी जाएगी जिनके पास यह फॉर्म में क्वालिफिकेशन जो उन्होंने रखा है वो है होगा, उन्हें सबसे पहले क्वालिफी क्वालिफाई किया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे उक्त पदों के लिए जो चयनित प्रतियोगिता को नियुक्ति पत्र प्राप्त होने के पंद्रह दिवस में अपना चरित्र सत्यापन, मेडिकल बोर्ड, शैक्षणिक योग्यता एवं अर्हता संबंधित प्रमाण पत्र प्रस्तुत किया जाना अनिवार्य है। जैसे कि आप इस फॉर्म को सबमिट करेंगे और आपके पास अगर लेटर आता है तो आपको अपने डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन देना होगा एंड जो शारीरिक मेडिकल वगैरह इन्होंने रखा है यह भी आपको देना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे उक्त पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता डिप्लोमा के लिए चालीस चालीस अंक, कार्य अनुभव के दस अंक, साक्षात्कार के दस अंक निर्धारण किया गया है। तो दोस्तों उम्मीदवार का जो चयन मेरिट वरीयता के आधार पर किया जाएगा। समान अंक आने पर जिसकी आयु अधिक होगी उसे प्राथमिकता दी जाएगी। जैसे कि आपका डॉक्यूमेंट्स और दूसरे का डॉक्यूमेंट्स सेम होंगे, एक्सपीरियंस सेम होगा और आपने अगर एग्ज़ाम या इंटरव्यू जो भी देंगे इसमें, तो दोस्तों अगर दोनों के बराबर अंक आएंगे तो जिनकी उम्र ज़्यादा होगी उन्हें वरीयता मतलब प्राथमिकता सबसे पहले दी जाएगी। तो दोस्तों यह फॉर्म को आवेदन आप कर सकते हैं पच्चीस दो दो हज़ार बाईस तक के जिला कार्यालय उप संचालक सामाजिक न्याय कलेक्टर जिला पंचायत कैंपस धार के नाम से उक्त दिनांक सायंकाल पाँच साढ़े पाँच बजे तक आप जमा कर सकते हैं। और यह फॉर्म ऑफलाइन के माध्यम से आपको भरना होगा। आवेदन पत्र का प्रारूप जो है, श्रीमान उप संचालक सामाजिक न्याय एवं निःशक्त जन कल्याण जिला विकलांग पुनर्वास केंद्र जिला पंचायत कैंपस कलेक्ट कलेक्टरेट प्रांगण धार मध्य प्रदेश में जमा करना होगा। इस फॉर्म को ऑफलाइन के माध्यम से पोस्ट ऑफिस से आपको पोस्ट करना होगा। पद का नाम जिसके लिए आवेदन किया जा रहा है यहाँ आपको डालना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको पद का नाम डालना है, आवेदक का नाम डालना है, पिता या पति का नाम डालना है, जन्म तिथि अंकों में यहाँ डालना होगा, फिर शब्दों में आपको डालना होगा, जाति आपकी जो भी है S C S T O B C जाति में आप जो भी आते हैं, जनरल, स्थायी यहाँ पे आपको पता डालना होगा, वर्तमान पता यहाँ डालना होगा, मूल निवासी यहाँ पे डालना होगा, अनुभव का प्रमाण पत्र का जो भी आपके पास है यहाँ डालना होगा।
आरसीआई पंजीयन जो यहाँ आपके पास होगा वो डालना होगा। तो दोस्तों शैक्षणिक तकनीकी योग्यता जो आपकी है वह यहाँ पे आपको डालना होगा। बोर्ड विश्वविद्यालय का नाम, संकाय का नाम, प्राप्तांक, पूर्णांक, प्रतिशत यहाँ आपको रखना होगा। इसी तरीके से फॉर्म आपको फिल करके आवेदक के हस्ताक्षर आपको यहाँ देना होगा। एंड पूरे डॉक्यूमेंट्स में आपको पूरे डॉक्यूमेंट्स लगा करके इस फॉर्म को स्वयं प्रमाणित हस्ताक्षरित करके इस फॉर्म को सबमिट करना होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।